आप सब्सक्राइब को दीपवली की पतिक शुक्त काम नाएं दीपवली का एक खुशियों का तरहा है जिस पर हम लोग मिठाईया बाटते हैं पठाके जलाते हैं लेकिन पठाकों की बज़े से जो आखों में मेजर इंजिरी जो देखने को मिलती है उससे साबधानी कैसे बरते हैं कैसे अपनी पठाकों से अपनी आखों को सेफ रखें कैसे पठाकों के पॉलिशन से अपनी आखों को सेफ रखें तो इन सब के बारे में आज हम जानेंगे तो भी दीपबली क्या एक खुशियों का त्याहार है लेकिन इसका सापधानी बटना भी बहुत चलूरी है एक छोटी सी गलती की बिज़े से आपकी आखों की रोशनी जो है वो जा सकती है हमें क्या क्या सापधानी बटनी है पठाकों को हमेशा दूर से जलाना चाहिए पठाकों के पास नहीं आना चाहिए अगर हम पठाके पास से जलाते हैं तो क्या है आख में मेजर इंजरी होने के जाद़ चांसे रहते हैं दूसरा क्या पठाके जलाते समय हमें क्या है कोई प्लेन पावर या फिर गोगल या फ तो प्रॉपर हमें जब भी पठाकर चलना है तो हम में चश्म मत या लगाकर हमें फूलृड ज़ड़ी जलाना चाहिए जिससे क्या है हमारी आखे रहेंगी दूसरा क्या है इनस अगर पठाकर चलाते समय आपकी आख music you या फिर कोई dust particle आँख में चला जाता है तो आपको सबसे पहले क्या करना है आँखों को साफ पानी से अच्छे से नॉर्मल पानी से उसको wash कर लेना चाहिए और अपने eye doctor को consult करना चाहिए wash करने के बाद भी अगर आँख में मालीजिए कोई लालपन नहीं भी है फिर आँख में आँख से कोई पानी भी नहीं निकल रहा है या फिर आपका vision clear है तब भी आपको उस condition में भी एक बार अपने eye doctor से consult कर लेना चाहिए तो ये जो साफधानी है आपको जो मैंने बताई थी वो आपको बटनी चाहिए जिससे हम अपने आपकों को सेफ रख सकें दूसरे एक बार फिर से मेरी तरब से आप सभी को दीपावाले की बहुत बहुत शुक्कामना है थैंक्यू सो मच पर दो वशिंग वीडियो